नमस्कार दोस्तों मैं नास्तिक की हूँ एम अन्यलेक के उपनियास में आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ मैं हूँ अपशिक कुमार और आज के इस एपिसोड में हम लोग पढ़ेंगे अध्याय तेरा जिसका सिर्चक है बम कंड पर सेशन कोट में बयान आज की इस एपिसोड की माध्यम से हम लोग देखेंगे कि वास्तों में बम कंड पर भगत सिंजी ने और उनके सात्यूर ने उस समय क्या बयान दिया था और उस समय का क्या इस्थिती थी तो आज का जो यह अपिसोड है थोड़ा सा लंबा होने वाला है क्योंकि यह थोड़ा सा लंबा चैप्टर है उसलिए वक्त को भीना गवाएं हम लोग अपना कारे शुरू करते हैं यानि भगत सिंजी के द्वारा लिखा गया है लेक अध्याय तेरा जिसका सिर्चक है बम के सोर्दत त्वरा असेंबली में बम फेकने के बाद 6 जून 1929 को डिली के सेशन जर्ज एम लियोनार्ड मिडिल्टन की आदालत में दिया गया एतिहासिक प्यान हमारे उपर गंभीर आरुप लगाए गये हैं इसलिए या आवस्यक है कि हम भी अपने सफाई में कुछ सब् अपरात के सबंध में निमलिकित प्रस्न उठते हैं पहला प्रस्निया उड़ता है कि क्या वास्तों में असेंबली में बम फेके गए थे यदि हां तो क्यूं दूसरा प्रस्निया है कि नीचे की आदलत में हमारे उपर जो आरोप लगाए गये हैं वे सही है या गलत पहले प्रस्न के पहले भाग के लिए हमारा उतर स्विकारात्मक है लेकिन तथा कथि चस्मिदीद गवाहों ने इस मामले में जोगाही दी है और सरासर जूट है चुकि हम बम फेकने से इंकार नहीं कर रहे हैं इसलिए यहां इन गवाहों के वियानों की सचाई की विपरक भी हो हमने आपने आपको पुलिस के हाथों में सोपा तो हमें से किसी के पास कोई पिश्टोल नहीं थी जीन गवाहों ने कहा कि उन्होंने हमें बम फेकते देखा था वे जूट बोलते हैं नियाय तथा निस्पक्ष बिवार को सरपरी मारने वाले लोगों को इन जूटी बातों से एक सबक लेना चाहिए साथ ही हम सरकारी वकिल ये उचित विवार तथा आदालत के अभी तक के नयाय संगत रवय को भी स्विकार करते हैं प्रस्ण के दुश्रे हिसे का उतर देने के लिए हमें इस बमकांड जैसी एतिहासिक घटना के कुछ विश्टार में जाना कि लौड इर्विन ने इस घटना के बाद ही एसेंबली के दोनों सद्मों के समेलित अधिवेशन में कहा कि या विद्रोही किसी ब्यक्ति विश्चेस के खिलाफ नहीं वरंद संपूर्शासन ब्योस्था के विरुष्था यह सुनकर हमें तुरंत भाप लिया कि लोगों न से देखते हैं हम ना तो बबरता पुर्वक उप्तरो करने वाले देश के कलंक है जैसा कि सुशिलिस्ट कहान लाने वाले दिवान चमल ने कहा है और नाहीं हम पागल है जैसा कि लहूर के तुभियन तथा कुछ अन्य अखवारों ने सिद्ध करने का परियास किया है हम तो क पाखंड से नफरत है इस लेक के शिर्षक एक अपकार जनक संस्था उस पर भगत सिंजी ने और उनके सत्यूं ने क्या लिखाया देखते हैं यह काम हमने किसी ब्यक्तिगत स्वार्थ अथ्वा बीद्वेश की भावना से नहीं किया हमारा उदेश से किवल उस शासन व्यो का धिन विश्वास होता गया कि वकिल संसार के सामने भारत की लजा जनक तथा अस्था अवस्था का धिन्डोरा पेटने के लिए ही कायम है और वह एक गहर जिमेदार तथा निरंकुष शासन का परतिक है जनता के प्रतनिदियों ने कितनी ही बार राश्ट्रिय मांगों को सरकार के सामने रखा परन्तु उसने उन मांगों को स्वर्था अवलेना करके हर बार उन्हें रदी की टोकरी में डाल दिया सदन द्वारा पास किये गए गंभीर प्रस्तावों को तथा कथित परल्यामेंट के सामने ही इत्रिश्कार पुर्वक पैरो तले रोन दिया गया समनकारी तथा निरंकुस कानूनों को समाप्त करने की मांग करने वाले प्रस्तावों को हमेशा अवग्या के द्रिश्टी से ही देखा गया है और जनता द्वारा निरवाचिक सदस्यों ने सरकार के जिन कानूनों तथा प्रस्तावों को आवंचित एम और पैधानिक बता क कर दिया था उन्हें किवल कलम हिला कर ही सरकार ने लागू कर दिया संच्छेप में बहुत कुछ सोचने के बाद भी एक ऐसी संस्था के अस्तितों का अउजित्य हमारी समझ में नहीं आ सका जो बावजूद उस तमाम सानों सौकत के जिसका अधार भारत के करोड़ों मेहनतकस की गाड़ी कमाई है तिवल मात्र दिल को भालाने वाली ठोथी दिखावटी और सरारतों से भरी हुई एक संस्था है हम स्वार्जनिक नेताओं की मनुवर्थी को समझ पाने में भी असमर्थ हैं हमारी समझ में नहीं आता कि हमारी नेतागन भारत की असहाय परतंतरता की ख दूर अंदोलन के नेताओं की धर पकड़ पर विचार कर ही रहे थे कि सरकार अद्योगिक विबाद विध्यक लेकर सामने आई हम इसी सबंद में असेंबली की करवाही देखने गये वहां हमारा अविश्वास और भी धिंड हो गया कि भारत की लाखों मेहनतकास चंता एक एसी संस्था से किसी बात की भी आसा नहीं कर सकती जो भारत की बेवस मेहनतकासों की दास्ता ताथा सोस्कों की गला घोटू सकती की अहितकारी येदगार है अंत में वह कानून जिसे हम बरबर अमानुए समझते हैं देश के प्रतिनिद्यों के सरों पर प्रठक दिया गया और इस परकार कडोरो संघर्षरत भुखे मजदूरों को प्रात्मिक अधिकारों से वंचित कर दिया गया और उनके हाथों से उनकी आर्थिक मुक्ति का एकमात्र हतियार भी छिल लिया गया जिस किसी ने भी कमर तोड़ परिश्रम करने वाले मुख मेहनतकासों की हालत पर हमारी तरह सोचा वह साथ इस्थिर मंद से या सब नहीं देख सकेगा बली के बक्रों की भाति सोसको और सबसे बड़ी सोसक स्वयम सरकार है कि बलवेदी पर आये दिनों होने वाली मुदूरों की इन मुख कुर्बानियों को देखकर जिस किसी का दिल रोता है वह अपनी आ इस्था अपने नेत्रा भंग करने के लिए बं का उपियोग अवस्यक था श्रीदास के इन ही सब्दों को सामने रखकर हमने असेंबली भावन में भंभ फिके थे हमने वह काम मजदूरों के तरफ से परतिरोद परतैसित करने के लिए किया था उन अस्थाय मजदूरों के पास अपने मरमानतत कलेशों से प्यक्त करने का कोई साधम भी तो नहीं हमारे एकमातर उदेश था बहरों को सुनाना और उन पुणतों को मांगो पर ध्यान ना देने वाली सरकार को समय रहते चेतावनी देना हमारे ही तरह दुसरों को भी परोक्ष धारना है कि परसांद कि ये बगएर तीज रफ्ता से आगे की तरफ भागे जा रहे हैं हम लोगों को सिर्फ यह बता देना चाहते हैं कि काल्पनिक अहिंसा का यूग अब समाथ हो चुका है और आज की उर्तिवी नई पीड़ी को उसकी ब्यास्ता में किसी भी परकार का संदे नहीं रह गया है म उस आने वाले रख्ठपात को हम ही नहीं लाखो आद्मी पहले से ही देख रहे हैं लेक का दूसरा topic काल्पनिक अहिंसा उपर हमने काल्पनिक अहिंसा सब्त का परयोग किया है यहां पर उसकी ब्याख्या कर देना भी आवस्यक है आकरमक अिसलिक से जब का परयोग होता है उसे हिंसा करते हैं और नायतिक द्रिष्टिकोंच से उसे उझित नहीं कहा सकता लेकिन जब उसकायो किसी वैज आधर्स के लिए किया जाता है तो उसका नायतिक ओषिद्टे भी होता है किसी हालत में बल प्रयोग नहीं होना चाहिए यह विचार काल्पनिक और अबहारिक है धर्देश में जो नया अंदुलन तेजिक के साथ हुट रहा है और जिसके पुरुशुचना हमें दे चुके हैं वह गुरु गबिंद सी शीवा जी कमाल पसा रीजी खां वास इस अंदुलन की वहर से उदासिल लगते हैं और जान बुझ कर उसकी पुकार की वहर से अपने कान बंद करने का प्रयत्न कर रहे हैं अता हमने अपना करताव्य समझा कि हम एक ऐसी जेतावनी दे जिसकी अहलेना ना की जा सके सिसक हमारा अभिप्राय अभी तक हमने इस घटना के मूल उदेश सिपर परकास डेला अब हम अपना अभिप्राय भी ऐस्पस्ट कर देना चाहते हैं यह बताने के ओसकता नहीं है कि इस घटना के सिलसिले में मामली चोटे खाने वाले ब्यक्ति तथा एसेंबली के किसी अन पवित्र मानते हैं और किसी अने ब्यक्ति को चोट पहुंचाने के बजाए हम मानो जाती की सेवा में हस्ते हस्ते अपने प्राण विसरजित कर देंगे हम समराज वाद की सिनके भाड़े के सानिको जैसे नहीं है जिनका काम ही हत्या होता है हम मानो जीवन का आधर करते हैं और व्राबर उसकी रक्षा करने का प्रति नकरते हैं इसके बाद भी हम सुखार करते हैं कि हमने जान पुझ कर असेम्बली वहन में बं फिका घटनाय सोयम हमारे अभिप्राय पर परकास डालती हैं और हमारे इरादे की परक हमारे काम के प्रणदाम के अधार पर होने चाहिए ना कि आठकल और मन गणनत परस्तितियों के अधार पर सरकारी विश्यसगे की गवाही की बिरूद हमें यह कहना है कि असेंबली बवन में फेके गए बमों में से वहां एक भी खाली बेंच को ही कुछ नुक्सान पहुंचा और लगभग आधे दरजन लोगों को मामने सी खरुच भराया सरकारी बेगनिकों ने कहा कि बड़े बम चुरदार थे और उनसे अधिक नुक्सान नहीं हुआ इसे एक अन्होनी घटना ही कहना चाहिए लेकिन हमारे विचार से उन्हें बेगनिक धंग से बनाया ही ऐसा गया था पहली बात दोनों बम बेचो तथा डेशकों के बिच खाले जगा में ही गिरे थे दुसरी उनके फुटने के जगा से दो फीट पर बैठे हुए लोगों को भी जीन में स्री पीयार राउ तथा सर जोर्ज सुस्टर के नाम उलेखनी है या तो बिल्कुल ही चोटे नहीं आई है या मात्र मामली आई है अगर उन बमों को जोड़दार पोटेसियम कोलरेट और पिकरीक एसीड भारा होता जैसा कि सरकारी बिस्टेस गे ने कहा है तो उन्हें बमों में उस लकड़ी की घेरे की तोड़कर कुछ गज की दूरी पर खड़े लोगों तक को उड़ा दिया होता और यदि उनमें कोई भी और भी सक्तिसाली बिस्फुटक भारा जाता तो निश्चय ही असेंब्ली की अधिकान सदस्यों को उगला देने में समर्थ होते यही नहीं यदि हम चाहते तो उन्हें सरकारी कच में भी फेक सकते थे जो बिस्फुट भेक्तियों से खचाख भारा था या फिर उस सर जोन साइमन को अपना निशाना बना सकते थे जिसके अभागे कमिशन के परतेक विचारसिल भेक्ति के दिल में उसकी और से गहरी नफरत पैदा कर दी थी और जो उस समय असेंब्ली की अध्यक्ष दिर्गा में बैठा था लेकिन इस तरह हमारा कोई इरादा नहीं था और उन बहमों में उतना ही काम किया जितने के लिए उन्हें त्यार किया गया था यदि उससे कोई अन्होनी घटना हुई तो यही कि वे निशाने पर आर्थार्थ निरापद अस्थान पर गिरे सिसक एक एतिहासिक सबक इसके बाद हमने इस कारे का डंड भोगने के लिए अपने आपको जान बुच कर पुलिस के हाथों समर्पित कर दिया हम समराजवादी सुसकों को यह बता देना चाहते हैं कि मुठी भर आदमियों को मार कर किसी आदर्स को समाप नहीं किया जा सकता और नहीं दो नगन ये ब्यक्तियों को कुचल कर राष्ट को दबाया जा सकता है हम इतिहास के सबक पर जोड देना चाहते थे कि परचै चीन तथा बास्तिये फ्रांस की कुखै जेल जहां राजनितिक बंदियों को घोर अतनाय दी जाती थी फ्रांस के करांतिकारी आंदोलोन को कुचलने में समर्थ नहीं हुए थे हासी केफंदे और सैवेरिया की खाने रूसी करांतिक याग को बुझा नहीं पाई थी तो फिर क्या अध्यादेश और सेफ्टी बिल्स भारत में अजादी को लोग को बुझा सकेंगे सद्यांत्रों का पता लगा कर या गड़े हुए सद्यांत्रों को द्वारा नवजवानों को सजा देकर या एक महान आधर्स के सोपने से प्रेवित नईविकों को जेल में ठूस कर क्या करांतिक अभियान रोका जा सकता है सामविक चेतावनी से बसरते की उसकी उप्रेख्चा ना की जाए लोगों की जाने बचाई जा सकती है और वियर्थ की मुसिब्तों से उनकी रक्षा की जा सकती है आगाही देने का या भार अपने उपर लेकर हमने अपना कर्तब ये पूरा किया है शिर्षक क्या है करांती भागत सीन से नीचे की आदालक में पुछा गया था कि करांती से उन लोगों का क्या मतलब है इस प्रस्ण के उतर में उन्होंने क्या था कि करांती के लिए खुनी लड़ाया अनिवारे नहीं है और नहीं उसमें ब्यक्तिगत पर तिहिंसा के लिए कोई अस्थान है वबाम और पिस्टोल का संपरदाय नहीं है करांती से हमारा अभिप्राय है अन्याय पर आधारित मुझूदा समाज ब्यश्था से आमूल परिवर्तन समाज का परमुख अंग होते हुए भी समाज है दुनिया भर के बजारों को कपड़ा मुहया करने वाले बोनकर अपने तथा बचों को तन ढखने भर को भी कपड़ा नहीं पा रहे हैं सुन्दर महलो का निर्मार करने वाले राजगीर स्वयम गंदे बाड़ों मेरा कर भी अपनी जीवन लीला समाप्त कर जाते हैं इसके विप्रिज समाज के जोक सोशक पुझी पती जारा जारा सी बातों के लिए लाखों का वारा नेयारा कर देते हैं यह भयानक असमंता और जबरदस्ति लादा गया है बेदबाव दुनिया को एक बहुत बड़ी उतल पुथल की ओर लिया जा रहा है यह स्थिति आधिक दिनों तक कायम नहीं रह सकती असपस्ट है कि आज का धनिक समाज एक भयानक जवाल मुखी के मुख पर बैठकर रंगरेलिया मना रहा है और सोस्को के मासुम बच्चों तथा करोडों सोसित लोगों एक भयानक खड़े की कगार पर चल रहे हैं सिर्शक आमुल परिवर्तन की आवसक्ता सभयता का या परसाद यदि समय रहते संभाला ना गया तो सिर्ग ही चमरमराग कर बैठ जाएगा देश को एक आमुल परिवर्तन की आवसक्ता है और जो लोग इस बात को महसुस करते हैं उनका करताब्य है कि समयवादी सिधानतों पर समाज का पुनर निर्मार करें जब तक या नहीं किया जाता और मनुस्य द्वरा मनुस्य का तथा एक राष्ट द्वरा दूसरे राष्ट का सोसड जिससे समराज वाद कहते हैं समाप्त नहीं कर दिया जाता तब तक मनावता को उसके कलेशों से चुटकारा मिलना असंभव है और तब तक यूद्धों को को समाप्त कर 207 के यूग का प्रादुरुभाव करने की सारी बाते महज ढूंग के अत्रिक्त और कुछ भी नहीं है करांति से हमारा मतलब अंत्त तुगतवा एक ऐसी समाज बेस्था की अस्थापना से है जो इस प्रकार के संकटों से वरी हो और जिसे सुरहरा वर्ग का अध अंतिम शिर्शक सामयक चेतावनी यह है हमारा आदर्श और इसी आदर्श से प्रहणा लेकर हमने एक सही तथा पुर्जूर्ट चेतावनी दी है लेकिन अगर हमारी इस चेतावनी पर ध्यान नहीं दिया गया और वर्तमान सासन बेश्था पर उड़ती होई जन सक्ति के मा सबस्रुब सरहरा वर्ग अधिनायक तंतर के अस्ठपना करेगा या अधिनायक तंतर करन्ति के आदर्शों के प्रूति के लिए मार्ग पर सश्ट करेगा करांति मानुaggi, जन्यांति का जनम चात अधिकार है जिसका अपरण नहीं किया सकता तंधरता परतेक मनुष्य का जन भी डंड दिया जाएगा हम उसका सहर्ष स्वागत करते हैं करांति की इस पुजा वेदी पर हम अपना यावन नवे की रुप में लाए हैं और क्यूंकि ऐसे महान आदर्स के लिए बड़े से बड़े त्याग भी कम हैं हम संतूष्ठ हैं और करांति के आगमन की उच्षुकत खतम होने वाला है और हम लोग नए साल में नए सफर की शुरुबात करेंगे जो बहुत ही दिलचाप्स होने वाला है बस वेट करिए और मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद